हेलो एंड welcome to दोस्तों Gyan CAMPUS, आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan CAMPUS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो लेक्चर है सभी ब्रांचों के लिए कॉमन, जो कि हमारा सब्जेक्ट है आपका कम्युनिकेशन स्किल सेकंड, जो कि सभी ब्रांचों में कॉमन पेपर है। तो दोस्तों अगर आप Electrical, सिविल, मैकेनिकल किसी भी branch से हैं तो ये आपके लिए है। अगर आपके सब्जेक्ट में, आपके सेमेस्टर में जो कि फोर्थ वालों के लिए, उसमें अगर कम्युनिकेशन स्किल सेकंड चलता है यूपीबीटी के अकॉर्डिंग, तो ये पेपर आपके लिए है। ये मॉडल पेपर है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। तो देखते हैं आज का हमने कम्युनिकेशन स्किल सेकंड, ये मॉडल पेपर हमने लिया हुआ है। तो देखिए टाइम लिमिट ढाई घंटे होती है, मैक्सिमम मार्क्स पचास नंबर के पेपर। तो इसमें कौन कौन से टॉपिक आते हैं एक हमको आइडिया इससे मिल जाएगा। हो सक ये ऐसा ही पेपर। तो दोस्तों कम्युनिकेशन स्किल का सेम टू सेम तो नहीं, लेकिन कुछ ऐसा ही पेपर हमारा आता है बोर्ड में। तो देख लेते हैं इसमें क्या आएगा। नोट लिखा हुआ अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस। तो इसमें पहला क्वेश्चन हमें change the sentences of the following as directed, मतलब डायरेक्टेड मतलब जो ब्रैकेट में हमें दिया उसके अकॉर्डिंग ये सेंटेंस हमें चेंज करने। जैसे इसमें पहला हम ले लेते हैं he invited all the friends, तो इसमें को हमको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अकॉर्डिंग इसको चेंज करना होगा। तो यहाँ इनवाइटेड है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट के जो रूल्स होते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट आपको पता ही होगा कि उसमें कोई भी सेकंड फॉर्म नहीं होती, फर्स्ट फॉर्म होती वर्ब की। तो ये इनवाइटेड आपका हट जाएगा, इनवाइट्स हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग इसी तरह सभी आपके जैसे भी ब्रैकेट में दिए हुए हैं, जैसे इसमें प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस दिया तो उसके अकॉर्डिंग कॉन्टीन्यूअस के अकॉर्डिंग आपको रूल याद होगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपको चेंज करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, जैसे people progress in their life, तो पीपल क्या कर रहे हैं, अपने जीवन में उन्नति कर रहे हैं, तो हमें इसको प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस का रूल क्या होता है आपको जैसे, तो दोस्तों प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस का रूल क्या होता है, जैसे subject plus is M R plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object, ऐसा ही होता है कुछ। तो उसके अकॉर्डिंग हम इसको चेंज करेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग आप बना लीजिएगा। अगर, अगर रूल्स नहीं याद हैं तो आप अपने सारे टेंसेस के रूल याद कर लीजिए, फिर आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे, वरना भूल जाइए। तो इसी तरह ये कुछ ढेर सारे क्वेश्चन हैं इसमें पाँच छः, तो आप सभी को करना हो, कोई पास्ट इंडेफिनिट में, कोई फ्यूचर इंडेफिनिट में, तो इसी तरह दिए हुए हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा है सेकंड। हाँ दोस्तों, सेकंड से पहले बता दें कि आपको टोटल पहला क्वेश्चन आठ मार्क्स का आएगा, ये देखिए। तो ये सेकंड क्वेश्चन है हमारा, frame the questions from the given sentences. ये आपको आठ मार्क्स का ये भी पूछा जाएगा। इसमें क्या होगा, इसमें क्या है रहा frame the questions from the given sentences जो आपके तो दोस्तों इसमें है फ्रेम करना है, यानी हमको देखिए सिंपल सेंटेंस दिया हुआ, जैसे ये पहला ए वाला लेते हैं, Vinita has stolen my book. तो ये इसमें कह रहा है Vinita has stolen my book, Vinita कह रही है कि उसमें उसका उसकी बुक चुरा ली। तो इसको हमें क्वेश्चन वर्ड के रूप में चेंज कर देना है, सिंपल, और कुछ नहीं करना है। तो इस तरह आपका ये एट मार्क्स का आएगा। अगर आपने ये सब नहीं पढ़ा तो पढ़ के प्रैक्टिस कर लीजिएगा। मैं पेपर का मॉडल पेपर आपको दिखा दे रहा हूँ, तो उस अकॉर्डिंग आप तैयारी कर लीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Use conjunction to fill in the blanks, ये आपका सिक्स मार्क्स का पूछा जाएगा। ये देखिए, और ये देखिए Vikul has cold dash he went to visit his sister, visit his sister. तो डैश इसमें आपको कंजंक्शन फिल करना है, तो जो भी सुटेबल कंजंक्शन होगा टेंस का अकॉर्डिंग वो आप फिलअप कर दीजिएगा। इसी तरह आपको सब में फिलअप करना है। तो अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं इस पेपर का सॉल्यूशन भी दूंगा, अगर आप करेंगे तो। अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं सॉल्यूशन इस पेपर का करा दूंगा। लेकिन ज़्यादा मात्रा में कमेंट आएंगे तब दोस्तों। अब एक दो लोगों के लिए तो मैं सॉल्यूशन पेपर नहीं करा सकता, लेकिन फिर भी मैं आप लोग के लिए क्वेश्चन पेपर का मॉडल लेके आया हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसी तरह इसमें कई और रहेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा four, fill in appropriate preposition. हमें इसमें प्रीपोजिशंस फिल करने, ये आपका फोर मार्क्स में पूछा जाएगा। ये देखिए, ठीक। तो इसमें people are trying dash make money, तो ट्राइंग टू मेक मनी, यहाँ पे आप टू भरेंगे। तो इसी तरह जो भी प्रीपोजिशन इसमें सूटेबल बैठता है टेंस के अकॉर्डिंग, अब बोलने सुनने में सही लगे वो आप फिलअप कर देंगे। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट है फाइव क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, तो ये आपका दो मार्क्स में आएगा पूछने के लिए। देखिए क्या इसमें सिनोनिम्स दिए रहेंगे, write the synonyms of the following. तो ये जो आपके दिए हैं दो वर्ड, इनके आपको सिनोनिम्स लिखने हैं। तो जो भी इसका बनता है आप सिनोनिम्स लिख देंगे, तब आपको दो मार्क्स मिलेंगे। एक मार्क्स का एक पार्ट है इसका। ठीक, next part, next question six, write the antonyms of the following. तो इसका जो ये भी दो मार्क्स का आपको पूछा जाएगा, ये देख सकते हैं आप। तो ये टू मार्क्स में आपका पूछा जाएगा। इसमें आपकी वाइल्ड का एंटोनिम्स लिखना पड़ेगा, जो भी इसका एंटोनिम्स होता है, डेथ का एंटोनिम्स लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवन। इसमें क्या आपका read the following of the passage carefully, answer of the question that follow it. तो ये आपका फोर मार्क्स में आएगा। इसमें क्या है, आपको एक पैसेज दिया जाएगा, एक जो है। तो दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। इसमें देखिए आपका क्या है, हाँ क्वेश्चन नंबर सेवन में थोड़ा बताना भूल गया दोस्तों। इसमें आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उसमें से आपको क्वेश्चन रहेंगे, उसके आंसर आपको उसमें से पैसेज में से ढूंढ के आपको देने होंगे। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। ये आपको एक लेटर लिखना होगा, कमर्शियल हो सकता है, ये कमर्शियल लेटर लिखने को आएगा आपको। तो इन दोनों में से किसी एक टॉपिक पे आपको लिखना है, दोनों में नहीं, किसी एक टॉपिक पे लिखना है। ठीक है, तो ये एट मार्क्स का आएगा आपको, ये देखिए आठ नंबर का आएगा। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि ये भी एक लेटर ही है। ये आपको ये ऐसा लेटर वो कमर्शियल था, ये आपको किसी ऑर्डर से ले, जैसे कोई आपको बुक ऑर्डर करनी है तो उसका एक लेटर लिखना है आपको उसके अकॉर्डिंग, जैसे आप बुक सेलर को लिखते हैं तो वही उसी अकॉर्डिंग इसको आपको क्वेश्चन नंबर नाइन में इन दोनों किसी एक टॉपिक में लेटर लिखना होगा। ये भी आठ नंबर का होगा, ये देखिए, ठीक है। तो इस तरह टोटल आपके फिफ्टी मार्क्स के कुछ इसी तरह पेपर आएगा। तो और भी मॉडल पेपर्स हैं, अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट करिएगा, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप पहले कमेंट करिएगा, ज़्यादा मात्रा में कमेंट आएंगे तो मैं आपको ये पाउडर दे दूंगा, प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। और वीडियो को शुरू से अंत तक देखा करिए, तभी आपको नॉलेज मिलेगी। तो I hope आपका आज का वीडियो पसंद आया हो। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे एंड होता है। और भी किसी टॉपिक पे मॉडल पेपर चाहिए या फिर किसी नए टॉपिक पे आपको कोई वीडियो चाहिए, कोई लेक्चर चाहिए तो कमेंट करिएगा, हम उस पर आपको प्रोवाइड कराएंगे। हो सकता है दो एक दिन लग जाए, लेकिन वीडियो आपको ज़रूर मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, और कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। Thank you, thanks for watching.